दोस्त, अगर आप सबसे सस्ता अपकमिंग 5G smartphone की इंतजार में हो तो इस दिसंबर महीने में लॉन्च होने जा रहा है lava storm, जो एक लेटेस्ट पावरफुल और सबसे सस्ता 5G smartphone होने वाला है। दोस्त, सारे डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिलने वाला है, तो वीडियो को आखिर तक देखना और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं इसी तरह का इंफॉर्मेटिव वीडियो रोज लाता रहता हूँ। धन्यवाद सब्सक्राइब करने के लिए। तो दोस्त, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। lava storm और lava storm pro 5G पर कथित तौर पर काम चल रहा है और जल्द ही भारतीय बाजारों में मिलने वाला है। माना जा रहा है कि ये किफ़ायती स्मार्टफोन मीडियाटेक हेलियो चिपसेट द्वारा संचालित होंगे। एक हालिया रिपोर्ट में इन हैंडसेट की अपेक्षित विशेषताओं पर कुछ प्रकाश डाला गया है। lava ने हाल ही में भारत में एक और 5G ready smartphone lava blaze 5G launch किया था। इसमें मीडियाटेक डायमेंशन 700 सोक है, जिसे 4 GB RAM के साथ जोड़ा गया है। lava के इस स्मार्टफोन की कीमत करीब 10,000 रुपये होगी। माना जाता है कि ये दोनों lava handset MediaTek Helio chipset द्वारा संचालित है। इनमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा होने की उम्मीद है। कहा जाता है कि lava storm 18 watt charging support देता है और lava storm pro 5G 33 watt fast charging support के साथ आ सकता है। उम्मीद है कि कंपनी इन स्मार्टफोन्स को कई कलर ऑप्शन में लॉन्च करेगी। दोस्त, वीडियो में बस इतना। अगर आप इसी प्रकार के नए नए फोन के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। आगे आपको और भी बेहतरीन इंफॉर्मेटिव वीडियो रोजाना देखने को मिलेगी। Thanks for watching, love you.